Welcome back to stock market hill. आज हम बात करने वाले हैं De Nora इंडिया लिमिटेड के बारे में। स्टॉक का अगर आप भाव देखेंगे नौ सौ इक्कीस रुपये के आसपास जो है आज स्टॉक की क्लोजिंग हुई है। ढाई परसेंट के आसपास स्टॉक जो है आज के दिन माइनस था। काफ़ी छोटी कंपनी, मार्केट कैप देख रहे हैं आप 500 करोड़ के नीचे है। वैल्यूएशन देखेंगे ठीक ठाक है। अगर आप इसका आर ओ सी आर ओ ई के हिसाब से देखेंगे तो वैल्यूएशन ठीक ठाक है कंपनी की। 159 या फिर 160 के आसपास बुक वैल्यू है। 921 का करंट प्राइस है, यानी कि बुक वैल्यू की तुलना में काफ़ी टाइम से ये स्टॉक जो है ट्रेड कर रहा है। 988 का हाई है और 356 का लो है। अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी का जो करंट प्राइस है और जो कंपनी का साल भर का हाई है वो बहुत आसपास है, यानी कि कंपनी जो है ऑल टाइम हाई पे भी यहाँ से निकल सकती है अगर एक बार 988 का लेवल क्रॉस हुआ तो। ये चीज़ याद रखिएगा। दस रुपये का यहाँ पे कंपनी का फेस वैल्यू है। और कंपनी का अगर आप यहाँ पे बिजनेस देखेंगे तो कंपनी क्या मैन्युफैक्चर करती है, refurbishing and selling of cathode and anode electro chlorinator and cathodic protection system. यानी कि कंपनी जो चीज़ बनाती है उसका यूज़ सेल में होता है, बाकी और भी दूसरे काम के लिए यूज़ होता है। बाकी और भी डिटेल में अगर आपको देखना है तो आप इनकी वेबसाइट पे जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जैसे कि लिखा हुआ है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड ये बनाते हैं। जो भी आपने मोबाइल फ़ोन चलाया होगा या फिर जो भी इलेक्ट्रिक डिवाइसेस आप चलाते हैं उनमें इसी तरह की चिप का यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली कंपनी ये मैन्युफैक्चर करती है। प्लस उसके साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे और भी चीज़ें देखेंगे तो ट्रीटमेंट प्लांट एक्सपेंशन यहाँ पे कंपनी काम करती है। बेसिकली जो सीवेज ट्रीटमेंट होता है वहाँ पर भी यहाँ पे कंपनी का योगदान है। जो भी इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट होते हैं वो कंपनी यहाँ पे मैन्युफैक्चर करती है। बाकी और दूसरी चीज़ अगर आप देखेंगे तो fuel cell for energy storage यहाँ पे भी कंपनी काम करती है। मतलब कि फ्यूल सेल आपको पता होगा एनर्जी स्टोरेज के लिए एक तरह से मेथड है जिसपे आप क्या करते हो, रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू एनर्जी को कलेक्ट करते हैं और उसके बाद उस एनर्जी को हम स्टोर कर लेते हैं ताकि हम उसको यूज़ कर पाएँ। जैसे लाइट चली गई तो उसके बाद हम यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, जब आपको पता है रिन्यूएबल एनर्जी की डिमांड आगे चल के है तो ये सभी चीज़ें कंपनी यहाँ पे बहुत ध्यान से काम कर रही है इन सभी चीज़ों पे। अब कंपनी के नंबर्स देख लेते हैं यहाँ पे। तो नंबर जो है कंपनी के बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव तो नहीं है, लेकिन हाँ जिस तरह की कंपनी है 500 करोड़ का आसपास मार्केट कैप है तो ठीक ठाक इनकी सेल्स हो रही है। अगर आप देखेंगे 14, 13, 14, उसके बाद देखेंगे तो अचानक से कम हो गई। और स्पेशली अगर आप देखेंगे तो कोविड में इनको बहुत ज़्यादा जो है बिजनेस में इम्पैक्ट आया था, सेल्स इनकी कम हो गई थी। बट आप यहाँ देखेंगे तो ऑलमोस्ट सबसे ज़्यादा हाई यहाँ पे कंपनी की सेल्स आई है मार्च 2022 में। अभी देखेंगे 19 करोड़ के आसपास है। लेकिन सबसे अच्छी बात क्या है कि इतनी कम सेल्स जनरेट करने के बाद भी कंपनी अच्छा खासा यहाँ से प्रॉफिट निकाल रही है। 19 करोड़ का कंपनी ने सेल्स किया, उसमें से 5 करोड़ के आसपास कंपनी ने प्रॉफिट निकाला। तो यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो काफ़ी अच्छा आ रहा है, 5 करोड़ के आसपास आ रहा है, तो ठीक ठाक माना जाता है इतना। बाकी अगर आप देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस और साल दर साल का अगर आप देखेंगे तो कंपनी जो है यहाँ पे अच्छा ग्रोथ कर रही है। हालांकि 2012 में भी कंपनी ने प्रयास किया था, बहुत अच्छा सेल्स आया था, उसके बाद फिर कंपनी के सेल जो है डाउन हो गई, लेकिन अब की बार इस साल कंपनी के चौहत्तर करोड़ के आसपास सेल्स आई है। अगर यहाँ पे अगले साल भी कंपनी की सेल्स अच्छी आई तो डेफिनेटली ये स्टॉक भी आपको राइज होते हुए देखने को मिलेगा। अब की बार प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट जो है 15 करोड़ का अब की बार आया है। प्रॉफिट अचानक से बढ़ जाता है, यहाँ पे देखिए बहुत तेज़ी से बढ़ा, फिर उसके बाद डाउन, फिर बढ़ गया अचानक से, फिर डाउन। तो यहाँ पे कंपनी की परफॉर्मेंस इस तरह से है कि साल दर साल कंपनी का कोई भी परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहता है, उसके बाद कंपनी का अचानक से यहाँ पे परफॉर्मेंस आ जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं 15 करोड़ का नेट प्रॉफिट आ गया। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आपने इस स्टॉक को पोजीशनल ट्रेडिंग के लिए रखा है तो डेफिनेटली बहुत अच्छा है, लेकिन रिस्की काफ़ी ज़्यादा स्टॉक है क्योंकि इसमें क्रैश भी बहुत तगड़े तगड़े आते हैं। सेल्स देखेंगे पाँच सालों में तेईस परसेंट है, प्रॉफिट देखेंगे थर्टी नाइन परसेंट है, सी ए जी आर बारह परसेंट, रिटर्न इक्विटी ग्यारह परसेंट है। एक बार प्रमोटर की होल्डिंग भी देख लेते हैं तो प्रमोटर की होल्डिंग इसमें fifty three point six eight percent है जो कि अनचेंज्ड है। पिछले दो तीन सालों में प्रमोटर की होल्डिंग चेंज नहीं हुई है। एफ आई की होल्डिंग पहले जीरो थी, अभी जीरो पॉइंट फाइव टू है, वो भी इसी क्वार्टर में। पिछले क्वार्टर में होल्डिंग नहीं थी एफ आई की, बट अब की बार जीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट के आसपास आ चुकी है। डी आई की होल्डिंग जीरो परसेंट है और पब्लिक की बाकी बची हुई आपको देखने को मिल रही है। तो हमने यहाँ पे फंडामेंटल देख लिया कंपनी का। अब सबसे इंपॉर्टेंट हम लोग देखने वाले हैं चार्ट, क्योंकि वहीं इसमें पता चलता है कि आगे स्टॉक का क्या मूवमेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको इस चीज़ का जवाब देने वाला हूँ कि इस स्टॉक को क्या आप लंबे समय के लिए होल्ड कर सकते हैं या नहीं। तो मैं आपसे कहूँगा कि थोड़ा सा आपको इसमें विचार करना चाहिए। मैं अगर आपकी जगह होता तो इसको लंबे समय के लिए होल्ड ना करता। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे स्टॉक जो है ऑलमोस्ट 200 के आसपास था, फिर यहाँ से बहुत अच्छा स्टॉक में हमें मोमेंटम देखने मिला। स्टॉक साढ़े चार सौ के आसपास तक चला गया था, 450 के इनफैक्ट ऊपर ही चला गया था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, स्टॉक में फिर फॉल आया और ये 231 पे आके खड़ा हो गया। फिर देखेंगे अगर आप आगे चल के तो क्या हुआ है, ऑलमोस्ट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आया है अगला मोमेंटम, यहाँ पे मोमेंटम आया है 235 से स्टॉक ऊपर जाते जाते छह सौ तैंतीस गया, उसके बाद फिर नीचे आ गया 260 के आसपास। तो इसमें क्या होता है, मैनिपुलेशन होता है, तुरंत स्टॉक ऊपर चला जाता है, फिर डाउन आ जाता है। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आपको इस स्टॉक में आपने पहले से ही पोजीशन ऐड करके रखी है तो यहाँ पे बहुत अच्छा आपको प्रॉफिट हो रहा है। 921 के आसपास स्टॉक चल रहा है, तो कहीं ना कहीं अभी हाई पे स्टॉक चल रहा है, थोड़ा प्रॉफिट आपको बुक करने की ओर देखना चाहिए। लेकिन हाँ, अगर ये स्टॉक जो है यहाँ से गिरता है तो बहुत तेज़ी से नीचे आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो बड़े प्लेयर्स जो है बाय कर रहे हैं, इतनी बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल बन रही है, बड़े प्लेयर्स यहाँ पे बाय कर रहे हैं। और वहाँ, और आपको पता है बड़े प्लेयर जो है वो फंसाते कहाँ पे है, वो यहाँ पे फंसाते हैं। ये आपको दिख रहा है, ये रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस के ऊपर स्टॉक को ले जाएंगे, सभी लोग एक्टिव हो जाएंगे, लोग को लगेगा ये स्टॉक फिर से ऊपर जाने वाला है और यहीं पे वो सेल कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे बायर अवेलेबल रहेंगे ब्रेकआउट देख करके। इसीलिए यहाँ से जो है ब्रेकआउट फॉल भी, ब्रेकआउट फेल भी हो सकता है, यहाँ से स्टॉक नीचे भी आ सकता है। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि बहुत ही ज़बरदस्त तो फंडामेंटल नहीं है, हालांकि इस साल ज़रूर कंपनी का अच्छा परफॉर्मेंस है। देखिए थोड़ी सी एनालिसिस यहाँ पे अच्छी मैं करने वाला हूँ। देखिए इस साल सेल्स अच्छी है, प्रॉफिट भी अच्छा है, इसी वजह से शेयर प्राइस ऊपर जा रहा है। बाकी अगर आप देखेंगे 2016 में तो बहुत अच्छा सेल्स था, बहुत अच्छा प्रॉफिट था। 2016 में देखिए शेयर प्राइस कहाँ पे था, तो अगर आप अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 2016 में स्टॉक जो है ऑलमोस्ट था 227 और उसके बाद कहाँ तक चला गया था 424 तक। उसके बाद फिर भले ही डाउन हो गया, लेकिन कंपनी ने उस टाइम परफॉर्म किया जिस टाइम रिजल्ट अच्छे आ रहे थे। तो मैं आपसे ये कहूँगा थोड़ा सा इसमें आपको सेफ रहना चाहिए। अगर आपने ज़्यादा कैपिटल लगा के रखा है तो उसमें आपको थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए अगर आप प्रॉफिट में हैं तो। आई होप हर चीज़ आपको इस स्टॉक के बारे में समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।